नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। देखिए, mokama और गोपालगंज उपचुनाव को लेकर जो परिणाम हैं वो अब सामने आने शुरू हो गए हैं और शुरुआती रुझानों में हमने आपको पहले भी बताया कि पहले राउंड की गिनती के बाद दोनों सीटों पर RJD के उम्मीदवार बढ़त बनाए हुए हैं, लेकिन अब दूसरे राउंड की गिनती भी mokama में हो गई है और जो अपडेट हमारे सामने आया है वो जानकर आप हैरान हो जाएंगे, क्योंकि दूसरे राउंड की गिनती के बाद ही जो अनंत सिंह की पत्नी Neelam Devi हैं, उन्होंने बीजेपी उम्मीदवार सोनम देवी के ऊपर बड़ी बढ़त बना ली है। देखिए, पहले राउंड की गिनती में लगभग साढ़े छह सौ वोटों से Neelam Devi आगे चल रही थी, सोनम देवी पीछे चल रही थी, लेकिन दूसरे राउंड की गिनती हुआ है और वो जो रुझान सामने आए हैं उसके बाद लगभग 4000 वोटों से RJD की उम्मीदवार Neelam Devi बढ़त बनाकर आगे चल रही हैं। देखिए, दूसरे राउंड की गिनती में आपको बताएं कि Neelam Devi को बावन सौ छिहत्तर वोट मिले थे, जबकि सोनम देवी को उन्नीस सौ तिरासी वोट मिले। पहले राउंड में Neelam Devi को इकतालीस सौ उनसठ वोट मिले थे, जबकि सोनम देवी को पैंतीस सौ आठ वोट मिले। कुल मिलाकर दोनों राउंड की गिनती के बाद Neelam Devi के पास नौ हजार चार सौ पैंतीस वोट हैं, जबकि बीजेपी की उम्मीदवार सोनम देवी के पास पांच हजार चार सौ इक्यानवे वोट हैं, यानी कि लगभग चार हजार वोटों से अनंत सिंह की पत्नी RJD की उम्मीदवार Neelam Devi आगे चल रही हैं। इसके अलावा आपको बताएं कि अब तक के रुझानों में तीसरे नंबर पर नोटा का बटन भी दबा है। दो सौ दस लोगों ने नोटा का बटन दबाया है, तो कांटे की लड़ाई की उम्मीद जताई जा रही थी। mokama में लोग कह रहे थे कि हो सकता है इस बार mokama में पासा पलट जाए, अनंत सिंह के राज को बीजेपी के चुनौती के वजह से इस बार खेला होने की उम्मीद भी लोग जताए हुए थे, उम्मीद थी लोगों को। लेकिन देखिए, दो राउंड की गिनती के बाद ही छोटे सरकार की पत्नी Neelam Devi, जो कि उनके विरासत को आगे बढ़ाने के लिए मैदान में उतरी थी, वो लगभग चार हजार वोटों से आगे चल रही हैं। हालांकि अभी उन्नीस राउंड की गिनती और बाकी है, तो देखना होगा कि आगे क्या कुछ खेला हो पाएगा या फिर Neelam Devi बढ़त लगातार बनाते चली जाएंगी। गोपालगंज में भी पहले राउंड की गिनती के बाद RJD उम्मीदवार मोहन प्रसाद गुप्ता एक हजार वोटों से आगे चल रहे थे। हालांकि दूसरे राउंड का अपडेट का हमें इंतजार है, जैसे ही हमारे पास पहुंचेगा हम भी आप तक पहुंचाने में देर नहीं करेंगे। आप बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।